पहले भी दो सा दो बार काउंसलर लड़ चुके हैं, एक बार भी हमारे घर में सैलरी नहीं आई है। हमने जनता का पैसा जनता को ही देना है, जो हमारी फैक्ट्री का पैसा है ना, वो भी हमने जनता को ही देना है। और जो रही बात आप सैलरी की पूछ रहे हो, सैलरी तो हमारे घर में ना आई है और ना ही सर आनी है।
वो अ, दूसरे एमएलए ने 10 साल रह के सियासत में, सत्ता में रह के जो उन्होंने काम नहीं किया ना, वो इन्होंने एज ए हल्का इंचार्ज आतमनगर होके वो काम किए हैं।
उनकी इच्छा सेवा करने की है, कोई राजनीति करने की नहीं है। ਕੜਵੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਾਏ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਕਰਨਗੇ।
अगर एमएलए बन जाते हैं, जो सैलरी मिलती है एक एमएलए विधायक को, वो सैलरी आप लोग लोगे लेकिन घर में नहीं आएगी, वो पब्लिक में डोनेट करोगे?
पब्लिक में ही डोनेट करेंगे सर, वो हमारे घर में ना आएगी नहीं।
नमस्कार, मैं राजेश गौतम, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी Jagbani टीवी। आज मैं लुधियाना के आतमनगर हलके में आया हूं। आप देख सकते हैं मेरे साथ यहाँ पे कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार कमलजीत सिंह कड़वल की वाइफ और साथ में इनके रिश्तेदार और साथ में समर्थक हैं। इनसे बात करते हैं कि ये डोर टू डोर प्रचार कर रहे हैं, किस तरीके का सपोर्ट आपको मिल रहा है ह- आतमनगर हलके के लोगों की तरफ से?
ਸਪੋਰਟ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਕੜਵੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰਵਾਏ ਨੇ ਨਾ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਬਲਿਕ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਅਪੀਲ ਕਰੂੰਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਕੜਵੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਾਏ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਕਰਨਗੇ।
मैडम, लास्ट टाइम कड़वल साहब को बहुत कम टाइम मिला था और मुझे लगता है आई थिंक 10 15 20 दिन मिला था और उसी बीच में उन्होंने जो भी अ, लोगों तक पहुंच बनानी थी बनाई, लेकिन इस बार उनको पूरे फाइव ईयर जो है मिला है, तो आपको क्या लग रहा है कि इस बार का रिजल्ट कैसा होगा?
रिजल्ट बहुत बढ़िया होगा, पब्लिक की इतनी सपोर्ट है, रिजल्ट तो बढ़िया होगा ही। इन उन्होंने इतने काम करवाए हैं, इतने मतलब मेरे को नहीं लगता कि कहीं हमारी वोट और जाएगी।
अच्छा, आप किस तरीके से देखते हैं, आप फील्ड में जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, क्या लोगों की रुझान क्या है इस बार?
मोस्टली लोगों का यही है कि हम तो डेफिनेटली कड़वल साहब के साथ हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत काम किए हैं, हमने भी देखा है, लोगों ने भी देखा है, जितना कड़वल साहब ने काम किया रिस्पांस बहुत अच्छा आ रहा है।
मैम, आप किस तरीके से देखते हो इस बार?
ਸਰ, ਰਿਸਪੌਂਸ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਹੀ ਘਰ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸਾਨੂੰ 20 ਡੇ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਸਭ ਦਾ।
आप देख सकते हैं इनका कहना है कि बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। मेरे साथ मैम है, आप किस तरीके से देखते हैं मैडम, आप अ, लोगों अ, के घर तक जा रहे हो और औरतें जो है किचन तक पहुंच जाती हैं अ, मतलब वोट मांगने के लिए, तो किस तरीके से देख रहा है जो आप लोग अ, लोगों से मिल रहे हैं, तो किस तरीके का रिस्पांस लोग दे रहे हैं?
ऐसा है गौतम जी, रिस्पांस मैं आपको क्या क्या बताऊँ आपको, जो आ, दूसरे एमएलए ने 10 साल रह के सियासत में, सत्ता में रह के जो उन्होंने काम नहीं किया ना, वो इन्होंने एज ए हल्का इंचार्ज आतमनगर होके वो काम किए हैं, जो कि काबिल तारीफ़ है, कोई लफ्ज़ नहीं है। लोगों को दिखता है कि क्या काम हुए हैं क्या नहीं है। जैसे हम लोग डोर टू डोर करने जाते हैं, जो दूसरे एमएलए हैं, नाम नहीं मैं लेना पसंद करती हूँ उनका, तो उनके इलाके में जाते हैं तो जो लोग उनके साथ पहले चलते थे वो भी यही बोल रहे हैं कि इस बार हमने निशान को नहीं इंसान को वोट डालनी है। और ये हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि हमारे कड़वल वीर जी ही जीतेंगे। इसलिए नहीं कि वो हमारे हैं, वो जनता के हैं, उन्होंने काम किया है, काम करके दिखाया है। और आज के दिन जो लोगों से हम यही अपील करते हैं कि आप अपना विकास चाहते हो, अपने बच्चों का फ्यूचर चाहते हो, तो कांग्रेस पार्टी को वोट दें, कड़वल वीर जी को वोट दें, क्योंकि ये एक ऐसे एमएलए हैं जिन्होंने आज तक जो 10 साल पहले रहे हैं उन्होंने कभी नहीं सोचा कि मैं यहाँ पे कोई हॉस्पिटल ले आऊँ, कोई गवर्नमेंट कॉलेज ले आऊँ, क्योंकि बहत्तर साल के बाद एक हमारे लुधियाना के एमएलए हैं संजय तलवार जी, जो जो वो गवर्नमेंट कॉलेज लेके आए हैं, और दूसरे हमारे वीर जी जिन्होंने ये बात उठाई है। और मैं चाहती हूँ कि ऐसे इंसान को, ऐसे लीडर को आगे आना चाहिए, आगे लेके आना चाहिए।
मैडम, किस तरीके से देखते हैं, जैसे कड़वल साहब कहते हैं कि मैं ईमानदार बहुत हूँ, अगर मैं अ, इलेक्शन जीतता हूँ तो ईमानदारी से काम करूँगा, किस तरीके से देखते हैं कि उनकी ईमानदारी पे लोग इस बार वोट करेंगे?
ਸਰ, ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਇਹ ਇੱਦਾਂ ਆ ਕਿ ਜਿਸ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਭੁੱਖਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆ ਜਾਂ then I will, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਭਰਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਕਰੂੰਗਾ। ਜੇ ਬੰਦਾ ਆਲਰੇਡੀ ਇੱਕ ਰੱਜੇ ਹੋਏ ਖਾਨਦਾਨ 'ਚੋਂ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਸੈਟਲਡ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਲੈ ਕੇ, ਸੇਵਾਦਾਰ ਬਣ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂਗਾ, ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਸੇਵਾ ਹੀ ਕਰੇਗਾ। ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਉਹ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕੜਵਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਸੈਲਰੀ ਗਰੀਬਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਤੇ ਉਹ ਦੇ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਦੇ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਔਰ ਸਾਰੇ ਲੋਕ, ਸਾਰੀ ਜਨਤਾ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਘਰ ਘਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੋਕੀ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਾਂ ਤੇ ਚੱਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ।
मैडम, आप किस तरीके से देखते हैं, 2017 में भी आपने कंपेनिंग की थी, डोर टू डोर किया था, आप 2022 में भी कर रहे हो, दोनों में फ़र्क क्या है?
बहुत फ़र्क है। पहले हम बहुत कम समय मिला था हमें, जैसे 19 दिन ही मिले थे, 19 से भी कम ही मिले थे। अब पाँच साल तो हो गए उनको सेवा करते हुए और सेवा का मौका बाबा जी ने दिया, वाहिगुरु जी साथ में हैं, तो आगे भी हम सेवा करेंगे, इससे भी ज़्यादा, इससे भी बेटर करके दिखाएंगे। उनका जो मन है ना, उनकी इच्छा सेवा करने की है, कोई राजनीति करने की नहीं है, क्योंकि जो हमारा काम है ना वो वाहिगुरु जी की कृपा से बहुत अच्छा है। मेरे बच्चे बहुत लायक हैं दोनों। मेरा बड़ा बेटा एमबीए करके अभी काम में आया है, छोटा बेटा स्टडी करके आया है।
अच्छा मैम, एक चीज़ और बताइए कि आप लोग पीछे पूरी फैमिली के साथ हरमंदर साहब गए थे, क्या करने गए थे वहाँ पे?
जी। वहाँ पे हम मत्था टेकने गए थे और बाबा जी का शुक्रिया अदा करने गए थे कि बाबा जी ने हमें इस लायक समझा, इस सेवा के लायक समझा, जो हमें टिकट मिली है। और जैसे लोगों का विश्वास है ना हम पे, कड़वल साहब पे, जैसे लोगों का विश्वास है, वो वैसी ही सेवा करेंगे, वैसा ही पूरा करेंगे। क्योंकि वाहिगुरु जी की कृपा से हमारे पास बाबा जी ने जो दिया बहुत कुछ है। तो हम कड़वल साहब यही बाबा जी से जैसे मतलब पब्लिक से प्रॉमिस करते हैं, बाबा जी से भी करने गए थे।
ये सैलरी वाली बात बता रहे थे, सैलरी डोनेट करेंगे अगर एमएलए बनते हैं, उसके बारे में बताइए, क्या वहाँ पे कुछ ऐसा आ, करके आए हैं हरमंदर साहब पे?
हाँ जी। हाँ जी, वो पहले भी दो सा दो बार काउंसलर लड़ चुके हैं, एक बार भी हमारे घर में सैलरी नहीं आई है। सैलरी के बाहर का कोई पैसा हमारे घर में एंटर नहीं होता, क्योंकि हमने लेके ही नहीं आना। हमने जनता का पैसा है, जनता को ही देना है। जो हमारी फैक्ट्री का पैसा है ना, वो भी हमने जनता को ही देना है। और जो रही बात आप सैलरी की पूछ रहे हो, सैलरी तो हमारे घर में ना आई है और ना ही सर आनी है, क्योंकि वो तो हमारा
आपके कहने का मतलब अगर एमएलए बन जाते हैं, जो सैलरी मिलती है एक एमएलए विधायक को, वो सैलरी आप लोग लोगे लेकिन घर में नहीं आएगी, वो पब्लिक में डोनेट करोगे?
पब्लिक में ही डोनेट करेंगे सर, वो हमारे घर में ना आएगी नहीं। ये तो कड़वल साहब ने आपको पता ही है, उन्होंने तो कसम खा रखी है इस बात की कि हमारे घर में कोई सैलरी नहीं आएगी। हमने जो सैलरी भी मिलनी है, बाकी तो क्या लेके आना है। मतलब जो बंदा अपनी सैलरी घर में नहीं लेके आ रहा, तो आप समझ लो वो कितना उसके मन में भावना है सेवा करने की।
जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं ये कड़वल साहब की वाइफ हैं, ये कह रही हैं कि कड़वल साहब ने कसम खाया है कि अगर एमएलए बनते हैं, एमएलए बनने के बाद जो सैलरी मिलेगी उसको हम घर में नहीं लेके आएंगे और वो जो सैलरी है वो पब्लिक में डोनेट होगी। राजेश गौतम, Jagbani टीवी, लुधियाना।